क्या क्या आप न्यूस की टीम इस समय आप उच चुकी है भुपाल विधान सभा भुपाल मद्य विधान सभा छेत्रे के पूर्ट सयोजग और आम आदमी पालिटी के नेता श्री अमीन राजा साब के पास और अभी हम इसे मद्य परदेश की जो तादा भिषनक्रम है राजनितिक भिषनक्रम है इस बारे में कुछ चप्टा करेंगे सर ये बदाएए अभी जो राजनितिक हालाद चल रहा है ये हालाद क्यों उरके से बूरे सबसे बेली बाद तो ये है कि ये राजनितिक मंच के दुआरा हिंदुस्तान मद्य परदेश की जन्ता को बेवकूब बनाया जा रहा है सब अपने अपनी राजनितिक रोटियं सेखने के चक्करों में उपचनाओ कराने के मूड में भी है जन्ता के पेसे को बरबाद किये जा रहा है जन्ता जो टेक्स जमा करती है उस टेक्स से उसको सुकून से सरकार चलती कोई भी सरकार हो वो सुकून से चले ताकि जन्ता का पाथ साल के लिए विकास हो सके अभी आप फिर चुनाओ कराईए उसके अंदर फिर लगबग 15 महीने गुजर चुका अपने क्या हिंदुस्तान मध्वरदेश के अंदर कमलना जी ने क्या क्या जो काम की यह वो सब आपके सामने हैं उन्होंने विधायकों तक को इजद नहीं दी जिसकी वज़ा साथ विधायक खुल के बोलते हैं कि यह हमसे बिल तक नहीं जाते हैं इन्होंने हमारे काम नहीं करें जोती रदिती सिंदिया जी ने खुद कहा कि हमारे विधायकों के काम नहीं होते थे हमारे काम नहीं होते थे इस अबद उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी से इस्तिफा दिया नहीं दूसरी जिस यह जो अभी जो मध्य प्रदेश के राई जीतिक हालात बने हुए ही जैसे अभी सुभा गवर्नमर ने मध्य प्रदेश के मामहीम हैं उन्होंने विधान सबका सत्र में अभीभाशन लिया सिर्फ चार पंकियों में लिया और उसके बाद संविधान की अपना पूरा समर्थन लेटर गवर्नर हाउस में बेठे वे हैं इस बारे में आप क्या ग्याना जाए देखिए सिंधिया जी ने तो एक तरीख से मानेंगे अपन के कॉंग्रेस पार्टी खत्म हो गई है कॉंग्रेस पार्टी सिफ वेंटिलेटर पे है आज की डेट में द के कॉंग्रेस पार्टी खत्म हो गई है उसी बीच में जितने काम थे है इन्वोनें अपनी काम निप्टा लिए है जितने काम इनको करना थे हैं अर्णर रोनें अंपने काम कर लिए है कि नहीं सरकार हम बचाई हैं लेकिन सरकार तो उसी टाइम खत्म हो चुकी थी और मुझे नहीं लगता कि मद्धिपरदेश के अंदर दुबारा कॉंग्रेस सरकार आईगी इस घर्टा कि रभ में आम आज भी पार्टी कि अपना मद्धिपरदेश में क्या राई है तेक लेकिन से विकास पर काम होता है विकास पर ही केजडिवाल जी की चीट हुई विकास पर ही दिली की सरकार बनी दिली की जंदा ने केजडिवाल जी को चुना आज मद्धिपरदेश के विधायक मद्धिपरदेश के विधायकों का काम खुद कमलना जी नहीं कर रहा है कमलना को ले के बड़ी परिशानी होती है तो सारी चीज़ों को देखते हुए ज्यादा दिन कर रही सरकार नहीं चलती है तो अब यह पूरा मामला राइधी कोने के बावजूर देरेश तक पहुज गया है तो किस्स में भीजेपी और कॉंग्रेस इन दोने के पाद भीच कर क्या वेकल है देखिए अभी वेसे तो सुप्रीम कोट्श लगाया पूर्ण बहुमत के लिए इनने कहा है कि कॉंग्रेस ने क्या हम कर लेंगे कॉंग्रेस के लिए हम भी हमारे पास भी है हमारे पास भी गिनती है हम दोने अपने दावर परस्तुत कर रहा है अब उस भीच में बड़े बड़े यह राजनेताओं का मामला है जहां एक एक विधायक को यह सो सो करोड में खरीश सकते थे खरीश परोस जो तनी दिन चल लाई थी हास्ट्रेडिक चल लाई थी यह सारी चीज़ अपन देख रहा है कि बड़े-बड़े विधायक को को जंता वो आपना वोट डे रही थी पर ये पेसों की वज़़से बिग जाते हैं। इन सारी चीजों को धेहन अभी देखना पड़एक भीगते हैं। कितने गितने आते हैं। ये वागत तो दोनों पार्टी होगी है लागत हो सकता है उतर्ड़ागा होता है। तो अपना उसको खत्म करा लें कि नहीं हो गाया है, हमने यह कर लिया, तो वस्ता बख्ष और विपक्ष दोरों अपने दावे कर रहा है, और सत्ता बख्ष का कहरा है है कि 22 विधाय को बुलाईये, इसमें सुर्म ने छे को तू निलम बच कर दिया, और 16 बुलाईये, और वि 20 लेटर तो कहा जा रहा है कि मद्यप्रदेश की जंता घबराए नहीं, इसके अंदर यह सेविन की मौनूपॉलिसी यह है कि सरकार चली गई है, हम दोबारा इसको चुनाओ को इसको भंग कराएं, शुनी कराएं विधान सभा को और दोबारा चुनाओ कराएं, लेकिन वह तो होना ठीक है, दोबारा यह अपनी राजनितिक रोटी हैं सेखने के चक्करों में दोनों पार्टी हिंदुस्तान के पेसे को, जंता के पेसे को बरबादी के कगार पर पहुचा रही है, जहां आज लोगों के पास एकोनॉमी देखिये, रोजगार देखिये, सुास देख आज कितने क्लीनिक खुलें, सिर्फ एक, देखिये, बोपाल कहां, एक क्लीनिक का घाटन हुआ है, इसलामपुरे के अंदा, अभी पुद्ध जो मद्यपरदेश के कैबिनेट मिनिस्टर है, पीसी शर्मा, उनके विदासमा छेतर में एक हो गया है, एक आरिप अगिल साब क अगर हुआ है, तो यह बड़ी अच्छी बात है, मैंने मुझे एक का मालूम था, और मैंने एक को देखा था, बागी पांच को पर नहीं देख पाया, चार को, लेकिन मेरा कहने का मतलब यह है, कि अगर दिल्ली की तरस पर अगर यह काम करते, यानि मैं तो सिफ एक बात मान हो गया, आपको जो वेक्ति, जो सरकार काम करेगी, वो सरकार आगे जनता उसको चाहेगी, जनता के अंदर अबरनेसा चुकी, जनता एक्टिव हो चुकी, जनता समझ चुकी है, कि यह सब बेवकूफी बाते बनाते हैं, यह सिब अपनी राजनितिक रोटियां सेखने के चक तीन रुपे बढ़ा दिये, यह सारा मदाख जो चल आए, यह सारा जनता देख रही है, समझ रही है, लेकिन कुछ भग जो है, उन्हें आज भी यह लगता है, कि नहीं कुछ नहीं जो मोदी जी कर रहा है, बहुत अच्छा कर रहा है, तो यह सारे भगतों को भी कुछ दू नहीं आने प्राइबे.